तो स्क्रीन पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि हम यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल रहे हैं, ठीक है। तो जिसमें हमने क्या डिटेल शेयर किया है, सबसे पहले तो हमने यहाँ पे अपना पैन कार्ड का नंबर डाला, उसके बाद अपना नाम डाला है, जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट किया है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट किया और यहाँ पे जो फैमिली डिटेल्स है वो सिलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। और इस कंपनी में सिर्फ पाँच मिनट का आपको टाइम देना होता है। पाँच मिनट के अंदर आप अपना एलिजिबिलिटी को चेक कर पा जाएंगे। अगर आप लोन लेने के लिए एलिजिबल होंगे तो इस कंपनी में लोन लेने के लिए आपको किसी भी प्रकार की bank statement, ITR, income proof नहीं चाहिए। सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर इस कंपनी से साठ हज़ार तक का personal loan आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड, अगर आपको भी पैसे की नीड है, इमरजेंसी है, आप लोन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए और बेल वाले नोटिफिकेशन को बेलाव करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों के लिए लगातार लाते रहता हूँ। दोस्तों, किसी भी कंपनी में लोन अप्लाई करने से पहले उस कंपनी के बारे में डिटेल्स जानना जरूरी है, जैसे कि क्या वो कंपनी आरबीआई से रजिस्टर है या नहीं है, अगर आप उस कंपनी से लोन लेते हैं तो कितना इंटरेस्ट लगता है, क्या क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्राइटेरिया है, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, हर एक डिटेल्स में आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। पूरा वीडियो को देखिए, उसके बाद अप्लाई कीजिएगा। तो स्क्रीन पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि इस एप्लीकेशन को जैसे ही आप डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आपको पूछा जाएगा कि आपको अपना एलिजिबिलिटी को चेक करना है। तो एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए सिंपल से आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ शेयर करना होता है। अगर एलिजिबिलिटी में स्क्रीन पे आप लोगों को जैसे कि दिखाई दे रहा है कि मुझे यहाँ पे साठ हज़ार का लोन ऑफर हो रहा है, तो अगर आपको साठ हज़ार या दस हज़ार बीस हज़ार जो भी लोन ऑफर आता है तो उसको अगर आप लेना चाहते हैं गेट मनी के ऊपर क्लिक करना, फिर आपको यहाँ पर केवाईसी करना पड़ेगा, ठीक है। आगे में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ केवाईसी कैसे कीजिएगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल्स डालना, इमीडिएट जो भी लोन अमाउंट आपका अप्रूवल होता है वो आपके सीधे आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे फॉर्म आप लोगों को दिखा देता हूँ, अकाउंट नंबर में क्या डालना है। सबसे पहले IFSC code, bank account number, confirm account, bank account number, holder name और यहाँ पे टाइप ऑफ बैंक अकाउंट जो क्या है आपका बैंक जो होता है वो सेविंग भी होता है, करंट भी होता है, ओवरड्राफ्ट और अदर भी है, जो भी है। तो ज़्यादातर लोगों का यहाँ पर सेविंग है, तो आपको सेविंग करके यहाँ पे अपना बैंक डिटेल्स जो भी है उसको शेयर करके यहाँ पर आप अपना पैसा को कुछ इस प्रकार से ट्रांसफर कर सकते हो बैंक अकाउंट में, ठीक है। बट आप इस कंपनी से अगर आप लोन अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो हम क्या बताएं आपको कि चेक करना है कि क्या ये कंपनी आरबीआई से रजिस्टर है या नहीं है। तो सबसे पहले देखिए कंपनी के अबाउट सेक्शन पे आए हैं और यहाँ पे कंपनी ने साफ साफ मेंशन किया है trade Fina provider instant credit line small business loan for RBI register NBFC, trade Fina offer instant credit line of to five thousand to sixty thousand, यानी कि मिनिमम ये जो कंपनी है पाँच हज़ार और मैक्सिमम साठ हज़ार का लोन आपको ऑफर करता है। साथ में ये कंपनी जो है ट्रेड फिना जो इनका फाइनेंस कंपनी है वो एनबीएफसी और आरबीआई से लाइसेंस प्राप्त कंपनी है। यहाँ पर जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देना होगा वो होगा मिनिमम चौदह परसेंट, यानी कि जो भी लोन अमाउंट आप ले रहे हो उसमें चौदह परसेंट आपका कम से कम जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा ही, और ज़्यादा से ज़्यादा बात करें तो अट्ठाईस परसेंट पर एनम यानी कि एक साल का यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है।
रिपेमेंट करने का जो आपको टाइम मिलेगा वो मिनिमम यहाँ पर तीन महीना बताया गया और मैक्सिमम चौबीस महीना। अब यहाँ पे देखिए लोन अमाउंट आप जितना ले रहे हैं उस बेस पर आपको यहाँ पे रिपेमेंट करने का टाइम मिलेगा। अगर आपका छोटा लोन ऑफर होता है तो हो सकता है आपको तीन महीना चार महीना का टाइम मिल जाए, लेकिन अगर आप हायर लोन अमाउंट के लिए एलिजिबल हैं तो आपको यहाँ पर जो है छः महीना, बारह महीना, चौबीस महीना तक यहाँ पर हाईएस्ट टाइम देखने को मिल सकता है। आगे चलते हैं, अब यहाँ पे कंपनी के बारे में इंटरेस्ट को समझा देते हैं आपको। तो सबसे पहले देखिए, मान लेते हैं कि इस कंपनी से आपने तीस हज़ार का लोन लिया और आपको पूरा ये जो लोन अमाउंट मिला बारह महीने के लिए मिला, यानी कि एक सौ बारह महीना यानी कि एक साल के लिए आपको ये लोन दे दिया गया, ठीक है। अब इसमें टोटल जो रेट ऑफ इंटरेस्ट अप्लाई हुआ अठारह परसेंट पर एनम यहाँ पर मान लेते हैं कि अप्लाई होता है। तो सबसे पहले आपका प्रोसेसिंग चार्ज कटेगा जो कि साढ़े सात सौ रहेगा। उसके बाद यहाँ पे इस कंपनी में अगर आप लोन अप्लाई कर रहे हैं तीस हज़ार का, तो लगभग एक साल में तीन हज़ार पाँच रुपये आपको इंटरेस्ट देना होगा, प्लस जो आपका प्रोसेसिंग कटा वो अलग से कटेगा, यानी कि जब आप रिपेमेंट करेंगे तो तैंतीस हज़ार आपको पूरा जो पेमेंट यहाँ पर करना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी की बात करें तो एलिजिबिलिटी में कंपनी ने साफ साफ मेंशन किया है कि आपका एज लिमिट इक्कीस साल प्लस होना चाहिए और मिनिमम जो आपका इनकम है वो बारह हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार के बीच में होना चाहिए। यहाँ पर कंपनी ने कहीं पर यह भी मेंशन नहीं किया है कि आपको INCOME PROOF बैंक स्टेटमेंट दिखाना है, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर इस कंपनी से आप लोन अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर किसी कारणवश से आपको इनका कस्टमर केयर से कॉन्टैक्ट करना है तो इनका कस्टमर केयर नंबर भी यहाँ पर अवेलेबल है। कंपनी मुंबई महाराष्ट्र का रजिस्टर कंपनी है और ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। एप्लीकेशन का नाम क्या है तो एप्लीकेशन का नाम है small business loan trade Fina. Application का रेटिंग की बात करें तो स्क्रीन पे देखिए साढ़े चार पॉइंट रेटिंग के साथ प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और डाउनलोड की बात करें तो पचास लाख से भी ज़्यादा लोगों ने एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन पर इंस्टॉल किया है। तो इससे तो एक चीज़ कंफर्म हो रहा है कि ये कंपनी ट्रस्टेड है। रिव्यू वगैरह भी अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो सारा यहाँ पर रिव्यू जो है अच्छा खासा लोगों ने दिया है। यहाँ पर जितने भी लोगों ने रिव्यू दिया है इस एप्लीकेशन को पॉजिटिव ही बताया है। फिर भी मैं बता दूं कि ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है और ना ही मैं इस एप्लीकेशन को प्रमोट कर रहा हूं। मेरा काम है सिर्फ आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देना, सही जानकारी देना, ताकि अगर आपको सच में पैसे की जरूरत हो, नीड हो, तो आप सही एप्लीकेशन पर ट्राई कर पाएँ और आपको लोन मिल जाए। बाकी अगर इस कंपनी से आपको लोन नहीं मिलता तो आप मोर वीडियो के सेक्शन को चेकआउट कर सकते हैं। हमने अपने चैनल पर बहुत सारे लोन एप्लीकेशन के बारे में ऑलरेडी वीडियो बनाकर अपलोड किया है। सिंपल से आपको करना क्या होगा, आपको मोर वीडियो के सेक्शन पर जाना है और जैसे ही आप मेरा नाम सर्च कीजिएगा या मोर वीडियो में जाइएगा तो आपको दिखाई देगा कि हमने बहुत प्रकार के लोन एप्लीकेशन के बारे में ऑलरेडी अपने चैनल पर वीडियो बना रखा है। तो उस वीडियो को देखिए, सीखिए, समझिए और अप्लाई कीजिए। फिर भी बता दूं, काफ़ी ज़्यादा अगर पैसे की इमरजेंसी नीड है तभी अप्लाई कीजिएगा, बेफिजूल में कभी भी personal loan ना लें। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो के अंदर जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया, आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को लाइक शेयर कॉमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कॉमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। चलिए फ्रेंड, मिलते किसी अगले वीडियो।